Hello students, welcome to wifi studios. एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है सुबह के 5:30 बजे के सेशन में, जहां पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं statement and assumption का second part. Yes, in the last class हमने statement and assumption के बेसिक टर्मिनोलॉजी को डिस्कस किया था कि कैसे इस टॉपिक के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हैं, क्या आपकी अप्रोच होनी चाहिए, किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए, और उसी के साथ हमने कुछ एग्जाम्पल्स को भी लुक आफ्टर किया था। तो चलो आज हम लोग फिर से कुछ statement and assumptions के एग्जाम्पल्स देखेंगे, क्वेश्चंस देखेंगे, ताकि आपकी एफिशिएंसी, एक्यूरेसी और इम्प्रूव हो जाए। इसके अलावा फटाफट इस वीडियो लिंक को शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ, because now this session is important for all SSC examinations. इसके अलावा सारे के सारे state level of examinations, railways, NTPCs, that means जिस भी एग्जाम में आपका जनरल इंटेलिजेंस और मेंटल एबिलिटी का सिलेबस आता है। Yes, you heard it correct, general intelligence या तो फिर मेंटल एबिलिटी। तो जिस भी एग्जाम में इस सब्जेक्ट से क्वेश्चन आते हैं उस एग्जाम में ये क्लास आपके लिए बेनिफिशियल होगी। डेली बेसिस पे सुबह 5:30 बजे ये सेशन प्रीमियर होता है, तो आप सुबह सुबह अगर इस सेशन को देखते हो वेल एंड गुड, नहीं तो दिन में किसी भी टाइम पे एक बार wifi studios चैनल खोल के इस वीडियो को देखो ज़रूर, क्योंकि इसमें डिस्कस किए गए क्वेश्चंस, इसमें डिस्कस किए गए एग्जाम्पल्स आपके सारे के सारे अपकमिंग एग्जामिनेशंस में हेल्प करेंगे। तो चलो फिर आगे बढ़ते हैं, सेशन को शुरू करते हैं। बट ऑफ कोर्स यस, जैसा कि आपको पता है कि रेगुलर बेसिस पे हमारी सारी की सारी क्लासेस यूट्यूब के साथ साथ Unacademy पर भी चलती हैं। Unacademy के प्लेटफॉर्म पे अगर हम बात करें तो सुबह 7:30 बजे बैंक की फ्री स्पेशल क्लास होती है और रात को 9 बजे ssc की फ्री स्पेशल क्लास होती है। अब ये दोनों के दोनों क्लासेस ही 60-60 मिनट्स की होती हैं। इसके अलावा इसमें सब्सक्राइबर्स और नॉन सब्सक्राइबर्स दोनों अटेंड कर सकते हैं। आगे अगर हम बात करें तो 12:30 बजे 16 दिसंबर को हमने ऑलरेडी एक प्लस कोर्स लॉन्च कर दिया है, जिसमें हम ssc के सिलेबस पे कवर अप करने वाले हैं, ताकि आपकी तैयारी, आपकी प्रेपरेशन जो है वो बहुत अच्छे से बेहतर तरीके से हो जाए। Unacademy सब्सक्राइब करने के लिए SMS 10 code use करेंगे ताकि 10% डिस्काउंट आप अवेल कर सकें। इसके अलावा Unacademy के साथ साथ यूट्यूब का स्केड्यूल भी क्लियर है। wifi studios पे वीकडेज में मंडे से लेकर सैटरडे तक सुबह 5:30 बजे सेशन प्रीमियर, जो कि कंप्लीट हाफ एन आवर का एक होता है। सैटरडे संडे 7 बजे शाम को यही सेशन लाइव चलता है, जो कि ऑलमोस्ट 1 our का सेशन होता है। वही वाईफाई 2.0 पे बात करें तो सिमिलरली मंडे से लेकर फ्राइडे तक 4:30 बजे सेशन लाइव होता है, जो कि हाफ एन आवर का होता है। और सैटरडे संडे यही क्लास आपकी 4 बजे होती है, जो कि 1 आवर की होती है।
तो अब इसमें अच्छी और बेहतर बात पता है क्या है? ये है कि जब भी आप इन सेशंस को अटेंड करना चाहेंगे, आपके पास अब टाइमिंग का, स्केड्यूल का सारा का सारा फॉर्मेट है, चाहे वो Unacademy हो चाहे वो यूट्यूब हो। तो आप आराम से हमारे नाम से Unacademy पे प्रोफाइल फॉलो करने के साथ साथ क्लासेस को भी रेगुलरली देख सकते हो। अच्छा, इसके अलावा सब्सक्रिप्शन का एक प्रोसेस है। तो देखो, किसी भी कोर्स पे क्लिक करो, किसी भी कोर्स पे जब आप क्लिक करोगे तो कोर्स पे क्लिक करते ही वो ड्यूरेशन का पेज ओपन करेगा। अब आपने अपनी स्ट्रैटेजी बनाई हुई है तैयारी करने की, तो आपको पता है कि आपको कितना टाइम चाहिए to get through all the syllabus, to get through all the preparation. तो आप उतना टाइमिंग, उतना ड्यूरेशन सिलेक्ट करो, उसी पेज पे कोड अप्लाई करो SMS10 और प्रोसीड टू पे करते ही ऑनलाइन प्रोसीडिंग परचेजिंग पोर्टल पे जाके अपना सब्सक्रिप्शन डन कर लो। मोस्ट इंपॉर्टेंट या स्टार बेनिफिट सब्सक्रिप्शन का इस कोड के थ्रू सब्सक्राइब करने का है कि आप आराम से अदर सब्जेक्ट्स की क्लासेस प्लस अदर एजुकेटर की क्लासेस भी कर सकते हो। मतलब ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ हमसे पढ़ोगे, आप सिर्फ हमसे ही पढ़ सकते हो, नहीं, आप सारे सब्जेक्ट्स की क्लासेस कर सकते हो, सारे एजुकेटर की क्लासेस कर सकते हो। बस थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि आप सब्सक्रिप्शन करते समय इस कोड को यूज करो, ठीक है। तो चलो अब हम शुरू करते हैं statement and assumptions का क्वेश्चन फॉर्मेट डिस्कशन कि कैसे और किस तरीके से उनकी अप्रोच होनी चाहिए और जो हमने सिखाया था वो आपको क्लियर हुआ है कि नहीं हुआ है। तो सबसे पहली बात तो ये निकल के आती है कि क्वेश्चन फॉर्मेट इंग्लिश हिंदी दोनों में होता है। क्वेश्चन में आपके सामने एक statement दी जाती है। अब जब हम अजम्पशन फाइंड करते हैं तो हम according to the speaker find करते हैं। That means हम खुद को स्पीकर कंसिडर करते हैं to get through the answer. और अगर हम खुद को स्पीकर कंसिडर करते हैं तो यहाँ statement में देखो क्या हुआ। statement में कहा है the state government has decided to appoint 4000 primary school teachers during the next financial year. राज्य सरकार ने अगले वित्तीय वर्ष के दौरान 4000 प्राथमिक स्कूल शिक्षकों की नियुक्ति करने का निर्णय लिया है। तो यार यहाँ स्टेट गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया है और हमें बताया है। सो that means हम खुद को क्या कंसिडर करेंगे? स्टेट गवर्नमेंट या राज्य सरकार, क्योंकि ये जो कथन है, ये जो statement है, ये आया किसके थ्रू है? ये आया है स्टेट गवर्नमेंट या राज्य सरकार के थ्रू। अब इसमें अजम्पशंस मतलब स्पीकर की सोच, राज्य सरकार के पीछे की सोच क्या है वो है। पहला, there are enough schools in the state to accommodate 4000 additional primary school teachers. राज्य में 4000 अतिरिक्त प्राथमिक स्कूल शिक्षकों को समायोजित करने के लिए पर्याप्त स्कूल हैं। तो यार बट ऑब्वियस सी बात है, एक ऐसे समझो ना, आप घर में पार्टी ऑर्गेनाइज करते हो, आप 100 लोगों को बुलाते हो, 200 लोगों को बुलाते हो, कई बार 50 लोगों को ही बुलाते हो। क्यों 50 लोगों को ही बुलाते हो? खर्चा कम हो इसीलिए नहीं ना, बल्कि हमारे पास छोटा सा लॉन होता है या छोटा सा गार्डन एरिया होता है या छोटा सा लिविंग रूम, छोटा सा हॉल होता है जहां पे हम बहुत सारे लोगों को अकोमोडेट कर नहीं सकते, तो हम लिमिटेड गिने चुने लोगों को बुलाते हैं। यस, तो मेन मुद्दा तो यहाँ पे यही होता है ना कि हम लोगों को बुलाते हैं ये सोच के कि हमारे पास जगह कितनी है। यार शादियों में मैरिज लॉन या मैरिजेस हॉल जो है वो बुक भी इसी तरीके से होते हैं। 500 लोगों की शादी है, चलो वो वाला लॉन बुक करेंगे। 1000 लोगों को बुलाना है शादी में तो चलो उससे बड़ा वाला लॉन बुक करेंगे। That means हम पहले जगह अकोमोडेट करने के लिए आराम से तैयार करते हैं। तो बस वही वाला दिमाग लगाओ ना यहाँ पे। राज्य सरकार ने, स्टेट गवर्नमेंट ने प्राइमरी स्कूल टीचर्स के अपॉइंटमेंट की बात की तो कहीं ना कहीं यार उनके पास वैकेंसीज होगी ना, नहीं तो ऐसा थोड़ी कि स्कूल टीचर्स का अपॉइंटमेंट करके बस उनकी फ्री में सैलरी बना के उनको बुलाएंगे, उनकी अटेंडेंस लगवाएंगे और बस उनकी सैलरी पे सैलरी बनवाते जाएंगे। नहीं, अब जब वो टीचर्स हैं तो ऑब्वियसली उनसे क्लास भी दिलवाएंगे, उनको क्लासेस लेने के लिए देंगे भी, तो कहाँ देंगे? जब कहीं कोई क्लास में वैकेंसी होगी तभी ना। नोटिफिकेशंस निकलते हैं, आप लोग फॉर्म फिल करते हो, चाहे ssc के हो, बैंक के हो, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के हो, जब वहां रिक्त स्थान होता है तभी तो उतने नंबर ऑफ वैकेंसी निकलते हैं। नहीं होते उतने रिक्त स्थान तो नहीं निकलती, नहीं होती उतनी वैकेंसीज। बात समझे? तो पहला वाला जो हमारा अजम्पशन है, पहले वाला जो हमारा पूर्व धारणा है वो एक्यूरेटली अप्रोप्रिएट है statement के अकॉर्डिंग कि राज्य में इतने इनफ स्कूल्स हैं ताकि 4000 अतिरिक्त प्राथमिक स्कूल शिक्षक या एडिशनल प्राइमरी स्कूल टीचर्स को अकोमोडेट किया जा सके। तो फर्स्ट वाला तो अप्रोप्रिएटली करेक्ट है। अब दूसरा, the eligible candidates may not be interested to apply as the government may not finally appoint such a large number of primary school teachers. योग्य उम्मीदवार आवेदन करने के लिए इच्छुक नहीं हो सकते क्योंकि सरकार अंततः इतनी बड़ी संख्या में प्राथमिक विद्यालय के शिक्षकों की नियुक्ति नहीं कर सकती। तो ये तो अपनी मनगढ़ंत कहानी होगी ना कि अरे नहीं नहीं 10,000 वैकेंसी का क्या मतलब, उनके पास 10,000 पोजीशन ही नहीं है, how do you know. तो ये वैसे भी स्पीकर के अकॉर्डिंग, राज्य सरकार के अकॉर्डिंग नहीं है, ये तो हमारे अकॉर्डिंग है। तो that means इसकी कोई वैधता, वैलिडिटी नहीं। हमारे पास सिर्फ वैलिडिटी उसकी होगी जो एज पर the speaker होगा, अकॉर्डिंग टू the speaker होगा। सो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया हमारा ओनली वन is implicit. और इम्प्लीसिट का तो मीनिंग आपको पता ही है ना, अंतर्निहित। यस, चलो let's see the next question. अब क्या है, a warning in a train compartment to stop train pull chain, penalty for improper use ₹500। अब कथन क्या दिया हुआ है, एक ट्रेन के डब्बे में चेतावनी, ट्रेन को रोकने के लिए चेन खींचे।
अनुचित उपयोग के लिए जुर्माना 500 रुपये। तो ये एक नोटिस तो ट्रेन के कंपार्टमेंट्स में आराम से लगे ही होते हैं कि अगर आप ट्रेन रोकना चाहते हैं तो चेन खींचे, लेकिन अगर आपने अनुचित या इम्प्रॉपरली उसको खींचा, मतलब जबरदस्ती खींचा जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं थी, एक्सक्यूज मी, तो you have to pay the penalty of ₹500। Done. अब ये statement किसके अकॉर्डिंग है? ये statement है रेलवेज के अकॉर्डिंग, ये statement है रेल मंत्री हो सकता है या रेलवे का जो भी ऑथराइज पर्सन होगा उसके अकॉर्डिंग। अब इस पे assumptions, some people misuse the alarm chain, कुछ लोग अलार्म चेन का गलत इस्तेमाल करते हैं। यस, तभी तो ये नोटिस लगाया गया। तो यार ये तो कई जगह देखा भी जाता है, कई सारे स्टेट्स हैं तो हम स्पेसिफिकली किसी स्टेट का नाम तो नहीं लेंगे, लेकिन कई सारे स्टेट सिर्फ इसीलिए फेमस हैं क्योंकि वहां पे ट्रेन 2 मिनट चलती है फिर रुक जाती है, फिर चलती है फिर रुक जाती है। क्यों? क्योंकि लोग आए उस पर अपना चेन खींचते रहते हैं उसकी। ठीक है, अगला देखो, on certain occasions people may want to stop a running train, कुछ खास मौकों पर लोग दौड़ने वाली ट्रेन को रोकना चाहते हैं, तो ये भी सही है। तभी तो जरा देखो, वार्निंग 2 पार्ट में डिवाइड करो। पहला, अगर आप ट्रेन रोकना चाहते हैं तो चेन खींचें, तो यस, खास मौकों पर लोगों को जब ट्रेन दौड़ने वाली ट्रेन को रोकने का एक मौका चाहिए होता है या पॉइंट चाहिए होता है जब वो ट्रेन को रोक पाए, तो ये इंस्ट्रक्शन हो गया। लेकिन पेनल्टी फॉर इम्प्रॉपर यूज, अनुचित उपयोग के लिए 500 रुपये का जुर्माना देना पड़ेगा, तो ये एक वार्निंग भी हो गई। तो पहला और दूसरा दोनों ही अप्रोप्रिएटली आ रहे हैं, तो जब दोनों ही अप्रोप्रिएटली आ रहे हैं तो हम क्या मार्क करेंगे? Option number 4, that is both 1 and 2 is implicit. बात समझ आई? I have to check the audio also बीच बीच में, क्योंकि कल आपका वीडियो इसीलिए आपको नहीं मिल पाया था क्योंकि ऑडियो का बहुत उसमें दिक्कत हो रहा था। ठीक है, चलो let's see the next. अब क्या है? If it is easy to become an engineer, I don't want to be an engineer. यदि इंजीनियर बनना आसान है तो मैं इंजीनियर नहीं बनना चाहता। ये तो वही बात हो गई, अगर छत से कूदना आसान है तो मैं छत से नहीं कूदूंगा, क्योंकि मुझे तो अब इससे क्या मतलब निकला, क्योंकि मैं और डिफिकल्ट काम कुछ करना चाहता हूँ, है ना। तो पहला, an individual aspires to be professional.
एक व्यक्ति पेशेवर होने की आकांक्षा रखता है, तो यार यहाँ पे इंजीनियर बनने के लिए उसको इजी लगता है, इसीलिए वो नहीं बनना चाहता। मैं प्रोफेशन का तो कोई सवाल ही नहीं आया, तो जब नहीं आया तो पहला वाला इररेलेवेंट हो गया। अब वही रहा दूसरा, one desires to achieve a thing which is hard earned, एक ऐसी चीज प्राप्त करने की इच्छा करना जो कठिन परिश्रम है। डेफिनेटली ये सही है, क्योंकि हमें भी लगता है ना कि हम कुछ अच्छा डिफिकल्टी से कुछ अचीव करें ताकि हमारी भी वाहवाही हो और हमें भी खुद पे गर्व हो, प्राउड हो। सो that is why इस क्वेश्चन का आंसर होगा only second is implicit. Done. अगला देखो, the concession in rail fares for the journey to hill stations has been cancelled because it is not needed for people who can spend their holidays there. Hill स्टेशनों की यात्रा के लिए रेल किराए में रियायत को रद्द कर दिया गया है क्योंकि यह उन लोगों के लिए आवश्यक नहीं है जो अपनी छुट्टियां वहां बिता सकते हैं। अब क्या हुआ यहां समझ में आया? हिल स्टेशंस पे जर्नी के लिए, हिल स्टेशंस पे जर्नी करने के लिए, यात्रा करने के लिए जो रेल फेयर में कंसेशन होता था उसको कैंसिल कर दिया है, क्योंकि ये मानना है कि अगर लोग वहां ट्रैवल कर रहे हैं छुट्टियां बिताने के लिए तो वो इतना खर्चा तो कर ही सकते हैं। यार ऑब्वियस सी बात है, ये statement ऐसी राह चलते तो किसी ने नहीं बोली होगी, आई तो रेलवे की तरफ से ही होगी। यस, तो अब इस पे पहला assumption, railway should give concession only to needy persons. Railway को केवल जरूरतमंद व्यक्तियों को रियायत देनी चाहिए। सो यस, कहीं ना कहीं बात सही है, जो जिसको जरूरत है उसको दो, जिसको नहीं लगता जरूरत है मत दो, ऑप्शन में दे दो, ऑप्शनल में, है ना। अब railways should not encourage people to spend their holidays at hill stations. Railway hill स्टेशनों पर अपनी छुट्टियां बिताने के लिए लोगों को प्रोत्साहित नहीं करता। अब अगेन इसका कोई लेना देना नहीं है, कोई मतलब नहीं है, तो हम मार्क करेंगे इसका सिर्फ और सिर्फ पहला, क्योंकि रेलवे लोगों को हिल स्टेशन पे जाने से रोके यार तो फिर उसकी रोजी रोटी कैसे चलेगी। हाँ, ये हो सकता है कि जो नीडेड है, जो ज़रूरतमंद है, जिसको चाहिए एक्चुअली कंसेशन, उसको बस देना चाहिए। तो बस only one is implicit is the right answer. Done. अगला देखो, The bridge was built at the cost of rupees 128 crores and even civil bus service is not utilizing it. What a pity to see it grossly underutilized. A citizen's view on a new flyover linking east and west sides of a suburb. क्या कथन है? यह पुल 128 करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया था और यहाँ तक कि सिविल बस सेवा भी इसका उपयोग नहीं कर रही। इसे घोर रूप से कम देखकर अफसोस होता है। एक उपनगर के पूर्व और पश्चिम पक्षों को जोड़ने वाले एक नए फ्लाईओवर पर एक नागरिक का दृष्टिकोण। तो यार ऑब्वियस सी बात है, कहीं पे कोई प्रोजेक्ट चलता है तो हमें बताया ही जाता है ना कि कितने अमाउंट का है ये, कितना पैसा खर्च हुआ। तो एक ब्रिज बनाया गया 128 करोड़ रुपए खर्च करके, और लोग तो छोड़ो, जो पब्लिक बस हैं जो सरकार की तरफ से चलती वो तक उस ब्रिज पे नहीं चलती। अब ये statement आया किसकी तरफ से? एक सिटीजन की तरफ से, एक नागरिक की तरफ से। That means being a नागरिक, बीइंग अ सिटीजन। अब आप सोचो कि इसके पीछे की सोच क्या है। तो बात सीधी सीधी सी निकलती है। पहला, building of such bridges does not serve any public objective. ऐसे पुलों का निर्माण किसी सार्वजनिक उद्देश्य की पूर्ति नहीं करता, बल्कि पब्लिक ऑब्जेक्टिव, पब्लिक को ही तो ध्यान में रख के ऐसी चीजें डेवलप की जाती हैं। तो पहला वाला तो टोटली दूसरी दिशा में भाग रहा है, तो पहला वाला गलत। अब दूसरा, there has to be some accountability and utility of money spent on public projects. सार्वजनिक परियोजनाओं पर खर्च किए धन की कुछ ना कुछ जवाबदेही और उपयोगिता होनी चाहिए। सो ऑफ कोर्स ये सही, क्योंकि जो जनहित में पब्लिक के लिए खर्च हो रहा है उसका लेखा जोखा और उसका पूरा का पूरा काउंटर होना चाहिए। तो बस आंसर क्या मार्क करेंगे हम इसमें? Only second is implicit. Done. अगला देखो, the government has decided to levy 2% on the tax amount payable for funding drought relief programs. सरकार ने सूखा राहत कार्यक्रमों के वित्त पोषण के लिए देय कर राशि पर 2% लगाने का निर्णय लिया है। पहला assumption, the government does not have sufficient money to fund drought relief programs. सरकार के पास सूखा राहत कार्यक्रमों के लिए पर्याप्त धन नहीं है। तो यार ऐसे थोड़ी होता है, धन नहीं है तो कुछ भी करेंगे क्या? नहीं ना। तो पहला वाला तो totally not demanded, not required. दूसरा, amount collected by the way of surcharge may be adequate to fund these drought relief programs. अभिचार के माध्यम अभिचार के माध्यम से एकत्र की गई राशि इन सूखा राहत कार्यक्रमों की निधि देने के लिए पर्याप्त हो सकती है। तो यार देखो, एक बात बताओ, गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है 2% लिवाइड टैक्स अमाउंट पेबल होगा जो भी इस ड्रॉट रिलीफ प्रोग्राम में डोनेट कर रहा है। तो मान लो जैसे आप अगर 100 रुपये दे रहे हो तो 100 रुपये का 2% भी इसमें जुड़ के आपको देना पड़ेगा। तो ये कहलाया सरचार्ज, जो भी एक्सेसिव अमाउंट हुआ। तो अब क्या है कि जो भी सरचार्ज कलेक्ट होगा ऐसे, वो ड्रॉट रिलीफ प्रोग्राम में देने के लिए काफ़ी होगा, एडिक्वेट होगा। ये भी इररेलेवेंट है। तो जब दोनों के दोनों गलत हैं तो हम आंसर मार्क करें ना, neither one nor two is implicit. Done. अगला देखो, Detergents should be used to clean clothes. कपड़े साफ करने के लिए डिटर्जेंट का इस्तेमाल किया जाना चाहिए। अब इसके पीछे की पहली सोच, Detergents form more lather. Detergent अधिक लेदर या झाग, क्या कहते हैं इसको, अधिक लेदर या अधिक झाग बनाते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है ना, जितना ज़्यादा लेदर होगा, जितना ज़्यादा झाग होगा, कपड़े उतने ही क्लीन होंगे, साफ होंगे। अब दूसरा, Detergents help to dislodge grease and dirt. Detergent तेल और गंदगी को हटाने में मदद करते हैं। नो, क्योंकि आपको खुद पता है तेल का दाग लग जाए, कोई भी गंदगी डर्ट ऐसे लग जाए, वो डायरेक्टली सीधे सिर्फ और सिर्फ नहीं क्लीन होती। और डिटर्जेंट से तो ना, उसके लिए फिर कोई ना कोई सोल्यूशन यूज़ करना पड़ता है, कोई मेथड यूज़ करनी पड़ती है। सो that means second वाले का कोई काम नहीं। तब आंसर क्या हो जाएगा, Only one is implicit. Done. चलो अगला देखो, It will be a substantial achievement in the field of education if one provides one school for every village in our country and enforce attendance. कथन क्या दिया हुआ है, शिक्षा के क्षेत्र में यह एक बड़ी उपलब्धि होगी यदि कोई हमारे देश के प्रत्येक गांव के लिए एक स्कूल प्रदान करता है और उपस्थिति को लागू करता है। तो अब इसके पीछे का assumption, Children in villages do not attend school regularly. गांवों में बच्चे नियमित रूप से स्कूल नहीं जाते हैं। तो ये बात तो सही है ना, ना इतने स्कूल्स होते हैं ना हर बच्चा जा पाता है। अब दूसरा, Providing school to every village is desirable. प्रत्येक गांव को विद्यालय उपलब्ध कराना वांछनीय है। अब हमारे क्वेश्चन ऑफ पॉइंट सीधा सीधा से यहाँ पे निकल के ये आता है कि गांव में बच्चे नियमित रूप से स्कूल नहीं जाते, इसका इससे क्या लेना देना statement से? कोई नहीं ना। तो बस दूसरे की बात अगर हम करें तो providing school to every village is desirable, ये सही। So that means option number 2, only 2 is implicit, is the right answer. Done. अगला देखो, the government has decided to disinvest large chunk of its equity in sector public sector undertakings for a better fiscal management. सरकार ने बेहतर वित्तीय प्रबंधन के लिए चुनिंदा सार्वजनिक क्षेत्रों में उपक्रमों में अपनी इक्विटी के बड़े हिस्से को विनिवेश करने का निर्णय लिया है। क्या समझे इससे कि गवर्नमेंट ने डिसइन्वेस्ट कर लार्ज चंक्स को डिसइन्वेस्ट, मतलब जो बड़े बड़े मार्केट में ऑर्गेनाइजेशंस, कंपनीज या सेक्टर्स जो जुड़े हुए हैं उनको काटने के लिए, उनको दरकिनार करने के लिए क्या कहा, बेटर फिस्कल मैनेजमेंट बनाने के लिए लार्ज चंक्स को हम डिसइन्वेस्ट की तरफ बढ़ा देंगे। पहला, the amount generated out of the disinvestment process may reduce substantially the mounting fiscal deficit. विनिवेश प्रक्रिया से उत्पन्न राशि में बढ़ते राजकोषीय घाटे को काफी हद तक कम किया जा सकता है। So definitely yes. दूसरा, there will be enough demand in the market for the shares of these undertakings. इन उपक्रमों के शेयरों के लिए बाजार में पर्याप्त मांग होंगी। समझ में आया? तो इसमें आपका पहला तो है ही, दूसरा भी है। Definitely there will be enough demand in the market for the shares of these undertakings. तो यार ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड है तभी तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया कि हम डिसइन्वेस्ट करके थोड़ा सा अपना मोड चेंज करें। तो पहला भी और दूसरा भी, that means answer क्या हो जाएगा, both 1 and 2 follows, sorry implicit. Done. अगला देखो, never before such a lucid book was available on the topic. इस तरह की चमकदार किताब के विषय पर उपलब्ध होने से पहले कभी नहीं थी। पहला, some other books were available on this topic. इस विषय पर कुछ अन्य पुस्तकें उपलब्ध थी। तो ऐसा तो कहीं पे कोई जिक्र ही नहीं है। अब दूसरा देखो, you can write lucid books on very few topics. आप बहुत कम विषयों पर स्पष्ट किताबें लिख सकते हैं।
समझ गए? तो not necessary कि आपको यहाँ पे सारी चीज़ें ध्यान से लेके चलनी है, कैसे लेके चलनी है, बस खुद को ये समझ लो स्पीकर आप ही हो, ठीक है। तो अब जब यहाँ पे हुआ है कि इस तरह की चमकदार किताब के लिए विषय पर उपलब्ध होने से पहले कभी नहीं कही गई, तो ऑब्वियस सी बात है जब यहाँ पे हम कहीं ना कहीं रिलेशन निकालते हैं तो दूसरा वाला up to the mark, up to the date निकल के आता है। You can write lucid books on various topic. Done. तो आंसर is इसका only second, only second is implicit. अब ये हो गया आज statement and assumptions के एग्जाम्पल क्वेश्चंस, एवरीथिंग। क्लासेस की टाइमिंग देख लो एक बार फिर से। बैंक की फ्री स्पेशल क्लास सुबह 7:30 बजे, ssc की फ्री स्पेशल क्लास रात में 9 बजे, प्लस कोर्स की क्लास 12:30 बजे 16 दिसंबर से ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। सब्सक्राइब करने के लिए use the code SMS10। YouTube का स्केड्यूल ये रहा। सेशन पसंद आया है तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इसी तरीके से wifistudy studios पे सारे के सारे सेशंस देखते रहेंगे। That's all for now. Thank you. Keep practicing. Have a good day.